नमशकार डीवी नीूस में आपका स्वागत है नर्मदपुरम जिले की सिवनी मालवत अहसिल की उपनगरी बानापुरा में चोड़ी की घटनाय थमने का नाम नहीं ले रही है बीती रात अग्याद चोरों ने नर्मदपुरम हर्दा मुख्यमार्ग पर जिला सहकारी बैंक के सामने बानापुरा में तीन दुकानों के ताले तोड़ दिये हाला कि इस दौरान चोर सिर्फ दो दुकानों से सामान और कुछ नगदी ही ले जा सके मामले की सूचना मलने पर पुलिस मौके पर पहुची और जाच में जोड़ी गई वहीं CCTV फुटेज खंगाले गए जिसमें अग्याद चोर CCTV में कैद हो गए है पुलिस चोरों का पता लगाने का प्रयास कर रही है जिला सहकारी बैंक के सामने रगर पालिका के द्वारा तूटे मिले दुकान खोलने के दौरान दुकानदारों को ताला तूटे की जानकारी होई और घटना की सूचना पुलिस को दी गई वहीं आशिपान सेंटर के संचालक मदन गोस्वामी ने बताया कि चोर उनके दुकान का सिर्फ ताला तोड़कर दुकान में रखी नगद दिखा वहीं जिसकी फुटेज सीसी टीवी में कैद हुई है पुलिस ने जब आसपास लगे सीसी टीवी के फुटेज खंगाले तो चोर सीसी टीवी कैमरे में दिखाई दी रही है थाना प्रभारी संजन सिंग मुकाती ने बताय कि ताला तोड़कर चोरी के आरोपी की तल सब्सक्राइब कर दी उसमें 1212 जार वफे संतिंग पूरा था तोडल तो फुरा सब्सप्राइब वा गया है नगतर अगे तो उसमें कि यह नाम मेरा नाम स्यासारू कली इससे पहले भी दुकानों में चोरी हो गई है आज भी चाव चोरी रात में देड़ बज़े रात को पुलिस वाले ने पून लागे वो ले इसे बाज़ी वाले थे कि तुम्हाई दुकान ने चोरी होगी शटर गिरा के ताल लागा के चले आओ और मैं सुभा हूंगा इससे पहले भी हमने रिपोर्ट डाल दिये फायर सब होगे लिंगा भी तक वह चोरी बोई चोर नहीं पकड़ा थाने गाई जित्ती तक के चकर वोला चल रही है कार भाई जे दुकान जे मेरे सीट कवर की दुकान दे जाने साल बर में च्छे-साथ चक्का चोरी हो गई रह की लाइन में और इससे पहले राहूल रजोरा वाले कि दाबी चोरी हुई थी और पेंटर वहां पर रही है आनलाइन की दुकान उनका सामन भी पूरा लेगा नों टीन उ बानापुरा से अरुन कश्यप की खास खबर और भी खास जौनकारी के लिए बने रही है डीवी नियूस के साथ